मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की सरकार में मंत्री रहे तो मौजूदा समय में भारतीय जनता पार्टी के विधायक और पूर्व मुख्यमंत्री के बेटे nitish mishra ने अपने ही सरकार के खिलाफ धरना पर बैठने का ऐलान कर दिया है। नीतीश कुमार की सरकार में भाजपा विधायक nitish mishra का कहना है कि पत्र लिखने के बावजूद सरकारी ऑफिसर भारतीय जनता पार्टी के नेता को कुछ नहीं समझता है। अगर असल तौर पर देखा जाए तो nitish kumar मुख्यमंत्री भारतीय जनता पार्टी के विधायकों के भरोसे ही बने हुए हैं, लेकिन यह सवाल पिछले कुछ समय में बार-बार उठ रहा है कि भारतीय जनता पार्टी के जिन विधायकों के भरोसे nitish kumar मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बैठे हैं, उन्हीं विधायकों की बात को ऑफिसर नहीं सुनते हैं, सरकारी अधिकारी कुछ नहीं समझते हैं। अब तो स्थिति ऐसी आ गई है कि भारतीय जनता पार्टी के विधायकों को अपनी ही सरकार में धरने पर बैठना पड़ता है, क्योंकि सरकारी अधिकारी उनकी बात को सुनने के लिए तैयार ही नहीं है। कहा जा रहा है कि सरकारी अधिकारी किसी nitish mishra की बात को नहीं सुनते, बल्कि सिर्फ nitish kumar की बात को सुनते हैं। और इसके पहले तो भाजपा के एक सांसद छेदी पासवान ने यहां तक कह दिया कि मुख्यमंत्री nitish kumar को ढाई वर्ष के बाद मुख्यमंत्री की कुर्सी से उतार देना चाहिए। अब नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं हमारा विशेष कार्यक्रम एक्सप्लेनर।
मेरा नाम लाल मोहन कुमार हुआ और हनुमान में लैब टेक्नीशियन के पद पर हूँ। और मैंने जब से यहाँ ज्वाइन किया लगभग ये, ये चौथा पाँचवा महीना है। और मैंने कोविड से शुरू किया कि लॉकडाउन था तो नाश्ता सुबह से जो शाम तक निकलते थे, बीच में कुछ मिलता नहीं था, तो नाश्ता भी लोग करा देते कि नहीं आप नाश्ता पहले कीजिए उसके बाद कलेक्शन लीजिएगा। हनुमान जो लॉन्च किया था उस समय उन्होंने बहुत ये किया कि नहीं बहुत अच्छे समय पर आप लोग ये किए हैं और बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है।
छेदी पासवान ने दो तीन दिन पूर्व कहा था कि मुख्यमंत्री nitish kumar को ढाई वर्ष के बाद मुख्यमंत्री की कुर्सी से उतार देनी चाहिए और भारतीय जनता पार्टी को अपना मुख्यमंत्री बनाना चाहिए, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के भरोसे यह सरकार चल रही है, लेकिन भाजपा के नेताओं की बात को ही अधिकारी नहीं सुन रहे हैं। यह सवाल इसलिए भी गरमाया है क्योंकि बार-बार अफसरशाही को लेकर मुख्यमंत्री nitish kumar से सदन में भी सवाल पूछा जाता रहा है और सवाल पूछने वाला कोई विपक्षी दल का विधायक नहीं होता, बल्कि उनके अपने सहयोगी दलों का विधायक या अपने दल का विधायक होता है। nitish mishra के बारे में अगर हम बात करें तो बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री जगन्नाथ मिश्रा के बेटे हैं। इसके पहले मुख्यमंत्री nitish kumar की सरकार में ही मंत्री भी रह चुके हैं और मौजूदा समय में भारतीय जनता पार्टी के विधायक हैं और अपने क्षेत्र के बड़े नेता माने जाते हैं। कम से कम भारतीय जनता पार्टी के अंदर तो वे अपने क्षेत्र में बड़े नेता हैं ही, लेकिन परिस्थिति देखिए कि एक nitish kumar मुख्यमंत्री की कुर्सी संभाल रहे हैं तो सारे अधिकारी उनके आगे पीछे लगे हैं और एक nitish mishra विधायक हैं और पूर्व में इसी nitish kumar की सरकार में मंत्री रह चुके हैं, लेकिन और उनकी पार्टी के भरोसे सरकार चल रही है, लेकिन उनकी बात को प्रशासन सुनने तक को तैयार नहीं है। अब nitish mishra प्रशासन के रवैये से परेशान होकर यह ऐलान कर चुके हैं कि 23 फरवरी को वह धरना पर बैठ जाएंगे। बताया जा रहा है कि भाजपा विधायक nitish mishra, जो कि झंझारपुर विधानसभा क्षेत्र से विधायक है, वहां 2016 के बाद कुछ कार्य किए गए, जिसके कारण रेलवे स्टेशन के आसपास वाले इलाके में जल जमाव की स्थिति बन गई। nitish mishra ने काफी प्रयास किया और 2019 में वहां के जिलाधिकारी के साथ बैठकर एक चर्चा हुई तथा रेलवे ने कहा कि कुछ काम हम कराते हैं और कुछ काम आप करा लीजिए, मतलब कि प्रशासन वहां की कुछ काम अपने स्तर से करवा ले। अब nitish mishra का कहना है कि रेलवे के अधिकारियों ने जो आश्वासन दिया था उन्होंने उसके मुताबिक अपने हिस्से का काम कर दिया है, लेकिन प्रशासन को जो काम करना था वह काम अब भी बाकी है। अब इसी बात से नाराज होकर वे कई बार प्रशासन को पत्र भी लिख चुके हैं, लेकिन प्रशासन भारतीय जनता पार्टी के विधायक nitish mishra की बात को सुनने के लिए तैयार नहीं है। वे अपने स्तर से हर कोशिश कर चुके हैं, लेकिन उनकी बात को सुनने तक को जिलाधिकारी तैयार नहीं है, उस पर कुछ एक्शन नहीं ले रहे हैं। अब इसी कारण भाजपा विधायक nitish mishra ने धरना देने का ऐलान कर दिया है। और सबसे महत्वपूर्ण बात है कि भाजपा के कई विधायक और सांसद पिछले कुछ समय के दौरान यह आरोप लगा चुके हैं कि हमारे भरोसे सरकार चल रही है, लेकिन हमारी बात को ही नहीं सुना जा रहा है। कहा तो यह भी जाता है कि नीतीश कुमार की सरकार में अधिकारी सिर्फ मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की सुनते हैं और अब भारतीय जनता पार्टी के नेताओं को इससे परेशानी हो रही है। इसी का परिणाम है कि nitish mishra जो पूर्व मुख्यमंत्री के बेटे भी हैं और पूर्व में नीतीश कुमार की सरकार में मंत्री भी रह चुके हैं, वे खुद धरना देने का ऐलान कर चुके हैं। पूर्व में छेदी पासवान ने एक फॉर्मूला दिया था कि ढाई वर्ष नीतीश कुमार मुख्यमंत्री रहे और ढाई वर्ष भारतीय जनता पार्टी अपना मुख्यमंत्री बनाए, क्योंकि नीतीश कुमार मुख्यमंत्री हैं और गृह मंत्रालय उनके पास है, तो भारतीय जनता पार्टी के किसी विधायक, किसी सांसद को कोई अधिकारी कुछ नहीं समझता है, उनकी बात को नहीं सुनता है। और इसी बात को nitish mishra दोहरा रहे हैं और अब उन्होंने एक कदम आगे बढ़कर धरना देने का ऐलान कर दिया है। मतलब कि अब nitish mishra अपनी ही सरकार के खिलाफ धरना प्रदर्शन करेंगे, क्योंकि उनकी बात को नहीं सुना जा रहा है। और यह जो आरोप है वह भारतीय जनता पार्टी के अधिकतर विधायक, मंत्री तथा सांसदों की तरफ से पूर्व में लगाया जा चुका है और लगातार अब भी लगाया जा रहा है। बाकी अब आगे देखिए कि इस पर क्या कुछ होता है। अगर कुछ अन्य जानकारी आएगी, कुछ नया अपडेट आएगा तो उससे हम आपको जरूर रूबरू कराएंगे। इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। वीडियो को शेयर करते जाइएगा और अगर Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को भी लाइक कर लीजिएगा तथा अगर Youtube पर देख रहे हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं फिर बहुत जल्द अगले वीडियो में। कैमरे के पीछे खड़े हों प्रकाश और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।